Hello and welcome to mff hindi. तो guys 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 finally update आ गया है और गोर को एक बार फिर से बफ किया गया है इसके स्किल में। इसका स्किल ऑटो ऑटो प्ले में जो यूज कर रहा था उसको चेंज किया गया है। तो अभी हम इस वीडियो में देखेंगे कि ऑटो प्ले पे कैसा परफॉर्मेंस हो गया है इसका टाइम लाइन बैटल में, क्योंकि हमको पता है ऑटो प्ले में ये काफ़ी बुरा इसका परफॉर्मेंस था। अभी तक हमको सिर्फ और सिर्फ मैनुअल करना रहता था, ऑटो पे एकदम से कतई ख़राब था ये। तो अभी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं ऑटो प्ले में क्या ये इम्प्रूव हुआ है, क्या हम इसको ऑटो प्ले में डाल के खेल सकते हैं और क्या अब हम इसको बिल्ड कर सकते हैं या नहीं। देखो मैनुअल प्लेयर मैनुअल प्लेयर तो अभी भी इसको बिल्ड कर सकते हो, काफ़ी ओपी कैरेक्टर है अगर आप मैनुअल खेलते हो टाइमलाइन बैटल, लेकिन ऑटो वाले के लिए नहीं है। तो अभी इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। चलो यहाँ पे देखते हैं ऑटो प्ले करके। और हाँ देख सकते हो नंबर वन टीम के खिलाफ मैं यहाँ पे प्ले करने जा रहा हूँ। सामने भी गौर है, एडम है और हमारा भी यहाँ पे गौर है। तो गौर भी एस गौर भी होगा और एडम भी होगा और कार्नेज, कार्नेज अच्छा हाँ आर्टिफैक्ट के साथ अच्छा है ना टाइमलाइन बैटल में, ठीक है। अनडाइंग पैसिव है और आई फ्रेम है, ठीक है। ओह शुरू में कार्नेज ही आया, चलो ठीक है देखते हैं। ओह भाई साहब कार्नेज तो मार रहा है भाई, खतरनाक। टीयर फोर है ना। ओके अनडाइंग पे, अरे नहीं ट्रिगर, अरे भाई अभी जाके ट्रिगर हुआ। ओके ऑटो प्ले गौर और फोर स्किल यूज किया। ओ भाई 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 साहब देख रहे हो, मतलब जो हम मैनुअल कर रहे थे वो आप गौर ऑटो पे कर रहा है। फोर और टू, हो भाई मज़ा आ गया, मज़ा आ गया भाई साहब। फोर और टू, देखो एक चीज़ है, फोर हम डिले कैंसिल कर रहे थे ऑटो पे, ठीक है। मैनुअल पे हम डिले कैंसिल फोर कर रहे थे। यहाँ पे ये क्या कर रहा है कि फोर स्किल को पूरा प्ले कर रहा है, ठीक है। देखो सामने वाले गौर ने मार दिया भाई ब्लैक, ओ माय गॉड। तो हाँ ये कर रहा है कि फोर स्किल पूरा प्ले कर रहा है, यानी कि कैंसिल नहीं कर रहा है। हम्म मस्त है मस्त है मस्त है मस्त है। बाकी देखो मेरे पास डिस्ट्रक्शन है गौर पे, तो डैमेज हो रहा है। बाकी सर्वाइबिलिटी की यहाँ पे देखो डैमेज कम है अभी भी, क्योंकि डैमेज इंक्रीज नहीं किया गया है। तो अगर आप अथॉरिटी दोगे या फिर रीजन दोगे गौर को तो हो सकता है सामने वाले को जल्दी ना मार पाए, क्योंकि इतना ज़्यादा डैमेज इसका नहीं है, थोड़ा कम है डैमेज, ठीक है। आई थिंक ग्रीड यहाँ पे ज़्यादा काम कर सकता है। बाकी मैंने तो डिस्ट्रक्शन दिया है, तो जब डिस्ट्रक्शन का प्रॉक आता है भाई तो क्या ही बताऊँ, एकदम से ख़तरनाक मारता है। Four and okay fourth skill से ले लिया इसने, टू स्किल यूज़ करने का मौका ही नहीं मिला, पहले ही मर गया, ठीक है। फोर फटाफट यूज़ कर रहा है। देखो अगर कैंसिल किया सामने वाले ने आपका फोर्थ स्किल, तो ये टू यूज़ करता है। ओके एंड अरे नहीं यार <laughs> एक बात बताऊँ, देखो गौर ऑटो प्ले भी अच्छा तो हो गया है, फोर टू यूज़ कर रहा है, लेकिन सामने वाला गौर भी वही स्किल यूज़ कर रहा है, तो मतलब सोच लो <laughs> मज़ा आ रहा है वैसे। सामने वाला भी सेम करेगा भाई, मतलब सामने से भी तगड़ा मार मिलेगी आपको। यहाँ पे एक, एक चीज़ और ध्यान देना कि मैं यहाँ पे नंबर वन नंबर टू के खिलाफ खेल रहा हूँ, ये सब नहीं आते हैं रियल मैच में, ठीक है। ओके एक बार फिर से ट्राई करते हैं, पहले सेंट्री को मार लेते हैं। अबे भाई सेंट्री, ओके एक बार गया एंड वन थ्री बूम। चलो ठीक है, गौर भी है सेंट्री और इसके बाद में ऑटो पूरा। ओके गौर ने मार दिया सेंट्री को, नाइस। अब यहाँ पे हमारा गौर टू, ओ डायरेक्ट टू यूज कर लिया भाई साहब, सही है, फिर भी मर गया। फोर, अब टू यूज कर ले भाई, क्या कर रहा है। ओके फोर टू नहीं हो रहा, काम नहीं बन रहा है क्योंकि भाई सामने वाला गौर बहुत ख़तरनाक है। अथॉरिटी वाला है क्या, माइटी ब्रिलियंट क्या है। ओके ब्लैक विडो, अरे मर गई कैसे भाई, लिंगरिंग इफेक्ट। तो देख रहे हो खतरनाक हो गया भाई, गौर खतरनाक हो गया। बस आपका कार्ड इफेक्ट अच्छा होना चाहिए, आपके कार्ड पे एचपी होना चाहिए और सीटीपी अथॉरिटी माइटी वाला या फिर रीजन होना चाहिए, तब ये काम करेगा अच्छे से। नहीं तो अगर आपका कार्ड थोड़ा गड़बड़ है, ज़्यादा इफेक्ट अच्छे नहीं है, आल अटैक नहीं है और एचपी वगैरह थोड़ा कम है, तो फिर अभी भी आपको मैनुअल ही करना पड़ेगा। लाइक थेनोस की तरह इसकी सर्वाइबिलिटी नहीं है, सीधा बताऊँ तो थेनोस की तरह इसकी सर्वाइबिलिटी नहीं है। हाँ इसका ये है कि फोर्थ स्किल यूज़ कर रहा है और टू स्किल यूज़ कर रहा है, तो जो हम मैनुअल पे कर रहे थे वो अभी ये ऑटो पे कर रहा है। ओके गौर भी एस यहाँ पे कर लेते हैं। तो एक काम करते हैं, देखो एक काम करते हैं, ऑटो पे फोर तो यूज़ कर ही रहा है, हम यहाँ पे फोर और टू मैनुअल करेंगे, ठीक है। टू स्किल आप खुद प्रेस करेंगे, सेमी ऑटो, सेमी ऑटो जिसको बोलते हैं ना। ओ भाई गौर अब तो ख़तरनाक मारेगा यार, फोर डायरेक्ट यूज कर रहा है। <coughs> फोर टू, ओ हो सेंट्री ने मार दिया, सेंट्री को मार दे भाई गौर। ओके तो यहाँ पे ये ये यूज करेगा फोर, अरे फोर यूज़ करने का मौका तो दे दे भाई, क्या कर रहा है। <laughs> ओके तो गौर मर गया। एंड टू, देखो ये पे फोर ऑटो इसने किया, हमने यहाँ पे प्रेस किया टू, ठीक है, और ये खुद ही ऑटो पे कर रहा है भाई, टू स्किल यूज, वाह। Okay bye bye Adam. ओ सेंट्री थर्ड स्किल यूज कर ले, बी डब्ल्यू। ओ हो हो क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा भाई, टाइमलाइन बैटल एकदम से उलट पुलट हो गया है। देख रहे हो मेरी ब्लैक विडो हार रही है भाई ऑटो पे, क्या मजाक चल रहा है यहाँ पे। चलो ठीक है कोई बात नहीं, सेंट्री एडम गौर, ओके इसके खिलाफ खेल लेते हैं। नंबर फाइव पे है, रैंक फाइव पे, और देखते हैं कैसा है इसका परफॉर्मेंस। मैं सोच रहा हूँ अपने ब्लैक विडो को रीजन दूंगा, C T P of reason. इसको एकदम फुल्ली pvp बिल्ड करना है। ओके चलो ठीक है, मार यार। ओके मर गया, ठीक है कोई बात नहीं, आजा गौर। अब यहाँ पे गौर यूज़ करेगा फोर एंड आ हा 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 हो क्या है भाई सेंट्री के पास। और हम यहाँ पे यूज़ कर लेंगे टू। देखो सेमी ऑटो फोर यूज़ किया और हमने यूज़ किया टू। ओके ये मर गया क्योंकि सर्वाइबिलिटी की दिक्कत है और देखो डैमेज की भी दिक्कत है, तो क्या ही बताऊँ अब। मतलब देख रहे हो, अगर आप इसको सर्वाइबिलिटी देने जाओगे तो इसका डैमेज इश्यू हो जाएगा। सेकंड स्किल में इतना ज़्यादा डैमेज नहीं है, और अगर आप डैमेज देने जाओगे तो सर्वाइबिलिटी की इश्यू हो जाएगी। तो वही बोल रहा हूँ, ये गौर ना <laughs> तगड़े प्लेयर्स के लिए है, ठीक है, नए प्लेयर्स के लिए नहीं है। जिनका कार्ड अच्छा है नहीं है उनके लिए गौर नहीं है, तो नहीं बिल्ड करोगे तो भी चलेगा। हाँ अगर आप मैनुअल प्लेयर हो तो फिर आप कर सकते हो, मैनुअल प्लेयर हो तो कर सकते हो। ऑटो पे अभी भी जिसके पास C T P of authority है, माइटी वाला या रीजन है, और उनका कार्ड अच्छा है तो उनके हिसाब से ऑटो पे अच्छा काम करेगा, क्योंकि सर्वाइबिलिटी हो जाएगी इसके इसके पास एचपी वगैरह तगड़ा है कार्ड पे तो। और अगर कार्ड तगड़े नहीं है, ठीक है, तो जैसा कि मेरा कार्ड है, देख सकते हो, जैसे कि मेरा कार्ड है तो twenty nine percent, only twenty nine percent का एचपी है, ठीक है, और सिक्सटी सिक्स परसेंट का ऑल अटैक। तो मेरे मेरे गौर में डैमेज की कमी हो रही है। अगर मैं सर इसको सर्वाइबिलिटी दे रहा हूँ तो इसका डैमेज कम हो रहा है, और अगर इसको मैं डैमेज दे रहा हूँ तो सर्वाइबिलिटी कम हो रही है, ठीक है। तो समझो, बात को समझने की कोशिश करो। ओके एक मैच और खेल लेते हैं और इसको फाइनली हम यहाँ पे डिसाइड करते हैं कैसा है। हाँ एक चीज़ बढ़िया हो गया है कि इसमें सेमी ऑटो कर सकते हो आप, यानी कि फोर्थ इसके लिए ऑटोमेटिक यूज़ करेगा, आते ही आपको यूज़ करना है टू स्किल। ओके ओ भाई अब तो और ख़तरनाक मारेगा सामने वाला। ओके देख रहे हो अथॉरिटी भाई यार कहाँ कहाँ से सीटीपी लेके आ जाते हैं भाई। ब्रिलियंट अथॉरिटी दिया भाई इसने, बताओ। अब हम यहाँ पे फोर टू कर रहे हैं, देखो मैं, मैंने टू किया है, इसने ऑटोमेटिक फोर किया था। तो इस तरह से आप कर कर सकते हो भाई। ब्रिलियंट अथॉरिटी लेके बंदा खेल रहा है, बताओ कैसे इसके सामने कैसे टिक पाएंगे कोई नए प्लेयर्स खास करके। अच्छा हो गया है ऑटो प्ले में भी अब काम करेगा, लेकिन उनके लिए जिनका कार्ड अच्छा है, जिनके पास एचपी वगैरह ठीक ठाक है और बिल्ड अच्छा है, ठीक है। बाकी नॉर्मल बंदों के लिए इतना भी अच्छा नहीं हुआ। आप इसको मैनुअल ही खेलना, वो बेटर रहेगा। फोर ऑटोमेटिक यूज़ करेगा आते ही आपको सिर्फ यूज़ करना है टू, यानी कि सेमी ऑटो कर सकते हो, ठीक है। इस इस वीडियो में इतना ही। अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बहुत जल्द आपको ब्लैक बोल्ट का वीडियो मिलने वाला है, ब्लैक बोल्ट यूनिफॉर्म रिव्यू का वीडियो मिलने वाला है, तो स्टे ट्यून, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।